आज हम आप लोगों के बीच पुना जगरफी के महत्मून पॉइंट वायू मंडल को लेकर आये हैं वायू मंडल को बताने से पहले मैं आप लोगों को वायू क्या है इसके समंध में बता दे हमारे पृतिवी के चारो और विवीन तरके गैस के उपस्थिती है इन ही गैस को वायू कहा जाता है और इन ही गैसों के समों को वायू मंडल कहा जाता है अर्थात वायू और वायू मंडल दोनों एक ही चीज हुआ एक ही नाम है उसी को अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है और मैंने अभी भी बताया कि वायू मंडल में बिभीन तरके ग्यास पाए जाते हैं जी हां कई ग्यास पाए जाते हैं उन ग्यासों को हमने दो वर्गों में बांटे हैं एक भारी ग्यास या प्रमुग्यास तो भारी ग्यास में ये चार नाम है या प्रमुग्यास ये चार है सबसे पहले है नैट्रोजन जी नैट्रोजन पूशता भी है कि वाई मंडल में सबसे अधीक किस ग्यास की अधिकता है तो नैट्रोजन की नैट्रोजन क और तीसरा है आरगन जी आरगन 0.9 3% और चौथा खतरनाक कहिए CO2 जो 0.0 32% इस परमुक ग्यास में से हमारे लिए और जीब जन्तू के लिए सबसे महत्पुन है ऑक्सिजन इसके बिना हम लोग जिबित नहीं रह सकते हैं अब देखिए यह CO2 सबसे भारी ग्यास है सबसे भारी ग्यास उसके बाद अन्न ग्यास जो है मात रोगो देखिए 0.04 प्रतिसत है जो हलका ग्यास है हलका ग्यास का लिस्ट यह है हिलियाम नियान हिलियान क्रिप्टन जेनन ओजन यह सब कुन है हलका ग्यास में आता है इन्हीं ग्यासों के उपस्तिति हमारे वायू मैं थोड़ा सा वायू मंडल को यह बता दू कि हमारे जो पृथिवी के ऊपर या पृथिवी के चारों और जो हैं लगभग एक हजार किलोमिटर तक वायू की उपस्थिती है और हां सब जगह एक रंग नहीं है एक जैसा वायू की उपस्थिती नहीं है मैं बता दू आप लोग को कि वायू का 99% भाग हमारे वायू मंडल के मात 40 किलोमिटर के नीचे है 40 किलोमिटर के नीचे वायू का 99% भाग उपस्थित है जी तो इसमें जो ग्यास में क्वेश्चन पूछा जाता है वो इसमें पुछा जाता है कि सबसे अधिक वाई मंडल में किस गयास की अधिकता है तो नेटरोजन की, आ शबसे भारी गयास कूण है, तो COT और सांस लेने में किस गयास की जोड़त होती है, तो अक्षिजन की तो इस गयास पर, या फिर इसमें और पुछता है कि हलका गैस कौन है तो यह जो है यह हलका गैस है और यह भारी गैस है तो गैस पर इसी तरह के दो चार कोश्चन पूछे जाते हैं अब हम इसका जो महत्पून पॉइंट है वाई मंडल का वो है वाई मंडल की परते जी वाई मंडल की परत जो है अर्थात वाईू मन्डल जो है उसको जो है पांच परत में बाटा गया है पांच परत में जो महत्पुन है उन पांचों का आधियन करना competition के दृष्टी से हो या अंदृष्टी से हो बतादो आप लोग को इन पांचों में देखें नाम क्या है, पहला का है, छोब मंडल, दुसरा का समताप मंडल, तिसरा का मद्ध मंडल और चोथा का आयन मंडल, पच्मा का बाह या वहरी मंडल होता है अब देख्ये, सबसे इसमें महत्पून जो होता है, वो है छोब मंडल चोब मंडल से अधिक सेधिक question पूछे जाते हैं जी इसलिए चोब मंडल को विशेश रूप से ध्यान देकर सुनिए क्या क्या होता है सबसे पले चोब मंडल की जो उचाई होती है वह विश्वत रेखा पर 18 km तक होता 0 से 18 km तक और ये धूर पर जो होता है वह 8 km तक होता है जी धूर पर 8 km होता है लेकिन इसका आउसत पुछा जाता है इसका आउसत जो उचाई होता है वह आपको 12 से लेके 13 km तक होता है जी 12 से 13 km तक इसका आउसत उचाई होता है और सुन लिजे इसमें क्या क्या होता है और सुन लिजे इसमें क्या होता है इसमें सबसे नीचे वाले भाग में यह स्योटू पाए जाते हैं अर्थाथ सबसे भारी ग्यास इसमें नीचे वाले अस्तर में पाए जाता है और सुन लिजे इसमें जो तापमान होता है वह जो जो हम उपर जाते हैं घटता है तापमान सबसे नीचे जो होते हैं इसमें CO2 पाया जाता है अर्था तो भारी क्यास है सबसे नीचे CO2 पाया जयां की से सबसे नीचे ज्यादा नाता है क्योंकि यहां पर स्योसीच जिए हम ऊपर जाते हैं तो CO2 की मात्रा कम होती जाती है इसलिए तापमान भी क्या होता है घटते जाता है अर्थात इसमें जैसे जैसे उपर जाएंगे तो तापमान कम होगा एक जी और बता दू आप लोगों को यह CO2 जो है इसको ग्रीन हाउस ग्यास भी कहा जाता है चुकि गलोबल वार्मिंग य है CO2 का बरना इसलिए ग्रीन हाउस का सबसे परमुग्यास CO2 है और उसके बाद आप लोग को एक चीज और बता देते हैं छोब मंडल में छोब मंडल की जो उचाई होता है न वो सर्दी के मोसम में कम हो जाता है और गर्मी के मोसम में बढ़ जाता है क्यों ऐसा होता है क्यो होती है उचाई कम हो जाती है अगर मी के मोसम में क्या होता है तो वायू हलकी हो जाती है वायू उपर उठती है तो इसका उचाई थोड़ा बढ़ जाता है तो अब देख लीजिए इस छोब मंडल में जो महत्पूल बाते हैं उसको एक बार फिर से सुन लिजिए चुकि कि केंपेटिशन में इससे ज्यादा ज्यादा क्वेशन पुछता है तो सबसे पहले क्या है छोब मंडल की उचाई धूरब पर और विश्वत रेखा पर एक समान नहीं है विश्वत रेखा पर जीरो से ठाड़ा है जबकि धूरब पर जीरो से आठ किलोमेटर है पहला दूसर मुसम समंदी जितने भी घटनाए घटती है वह छोब मंडल में घटती है तीसरा छोब मंडल में हम नीचे से जब उपर के और जाते हैं तो तापमान घटता है और कितना तापमान घटता है परती एक 25 मीटर पर एक डिरी तापमान कम हो जाता है और छोब मंडल के एक और कि चोब मंडल में सर्दी के मुसम में इसकी उचाई कम हो जाती है अगर्मी के मुसम में इसकी उचाई पर जाती है और एक और question इससे पूछा जाता है कि चोब मंडल के आउसत उचाई कितनी होती है तो 12 से लेके 13 किलोमेटर तक तो इस तरह से छो मंडल की जो महत्पून पॉइंट था जिस पर question अधिक से अधिक पूछा जाता है वो हमने बताया है अब देखिए दूसरा मंडल चलते है समताप मंडल जी समताप मंडल से नाम से एकलियर होता है कि इसमें क्या होगा समताप अर्थाथ इसमें ताप मान लगभग समान होता है ताप मान बढ़ता घटता नहीं है जिसे इसमें घटता है इसमें वैसा नहीं होता है और इसमें सबसे महत्पून एक और चीज याद रखना है कि इसमें मोसम समंदी घटनाएं नहीं घटती है जबकि इसमें मोसम समं करको आपको बताए कि हमारे सुर्ज की रोस्मारी प्रकास वहिसमें एक जहरीले खिरनly चस्कों प्रावेगनी किरन के नां को प्रावेगनी किरन को रोकने बाला जो परत है नाम सुने होंगे ओजन परत ओजन परत इसी में पाए जाता है इसमें 15 से लेकर 35 किलोमिटर की उचाई तक इसमें ओजन परत है और ओजन परत क्या करता है सूर से निकलने वाले अत्ती जहरीली कीरन प्राविगनी कीरन को अवसोसित कर लेता है ऐसा मना जाता है कि यह कीरन अगर सीधी प्रिथिवी पर पहुँच जाए तो एक भी जीवजनतु जीवित नहीं रा सकता है अता यह मंदर अर्थात ओजनपरत हमारे लिए हमारे जीवजनतु क करते हैं वह चैसर जब वहां पहुच जाता है यहां पर अधीक हो जाता है तो वहां पर और अधिकता रहती है तो वहां पर उसको पतला कर देता है हौल कर देता है और आज सबसे बड़ी समस्या यही हो रहा है कि CFC ग्यास का उपयोग कैसे कम किया जाए अगर नहीं होगा CFC ग्यास की उपयोगता कम तो आने वाले दिन में ओजन परत बहुत पतली हो जाएगी और फिर सूर्ज से जो आने वाली प्रावेगली किरने है जहरी ताप मंडल के जो महत्मून पॉइंट हो गया क्या हो गया कि इसमें ओजन परत पाये जाते हैं इसमें वाईवान को ओरने के लिए अनुकुल दसाएं उपस्तित रहती है तिसरा मोसम समंदी इसमें घटना यह नहीं घटती है इस पर तीन ही कुश्चन मुकृप से पूछा जाता है और एक और कुश्चन पुछा जा सकता है इस पर कि इसमें ताप मन क्या होता है तो चार कुश्चन इससे चार कुश्चन से अधिक इससे नहीं पूछ सकता है उसके बाद आए यह मदमंडल की उचाई देख लिजिए यहां पर विश्वत रेका पर 50-80 km तक और यह ब्रमान में पहुत सरे पत्थर या अन कन पाए जाते हैं और वह अन्यंत्रित होकर गीरते हैं तो पिर्थिवी के और जब आते हैं तो यहां पहुंचते ही वायों से घरसीत होकर उसमें आग लग जाता है और फिर वह जल जाते हैं उसी को पुछल तरह भी कहते हैं हम लोग तो इसमें ज़्यादर लिए पूछे जाता है ज़्यादर उचाईब नितुन होती है तो मधमनल मीं खिखा न गो उद्ध कायं इससमें की तरी नियोद मुखरता है यहां अगर यहां आयन मंदल नहीं रहता तो रेडियो धर्मी कीरन रिटन नहीं हो पाता उपर चला जाता और फिर हम रेडियो नहीं सुन पाते या इस किरन से जो अनकाम करते हैं वो नहीं कर पाते हैं अर्थात आयन मंडल से मुख रोप से एक कुश्चन पूछा जाता है यही कि इसमें रेडियों सुनने वाले या रेडियों तरंग जो हैं किस मंडल से प्रावर्थित होती है, किस मंडल से रिटन होती है तो आयन मंडल से होती है अब नेक्स्ट चलते हैं लोग वाह मंडल, जो उपड़ी मंडल है वैसे 640 किलोमेटर से यह सुरू होता है इसकी अंत कहा है, यह अभी तक निश्चितनी हो पाया है और इस मंडल से मुख रुप से उचाई पूछा जाता है हाँ, एक चीज़ इसमें से रहता है कि इस मंडल में जो हैं हलके गैस की उपस्तिती रहती है अर्थार्थ, यह जो हिलियन, हैड्रोजन है हिलियन है यह सब जनोन है यह सब इसमें पाये जाते हैं तो इसमें हलके गैस रहते हैं और एक चीज़ और बता दें कि जितने भी उपगरा हितियादी होते हैं वह इसी मंडल में स्थापित किये जाते हैं जिसमें वाह मंडल से क्वेस्टन ने ज्यादा पुछा जाता है तो साइद आप समझ गए होंगे कि किसी भी केमपेटिशन में सबसे अधिक जो क्वेस्टन पुछा जाता है वो छो मंडल से पुछा जाता है और उसके बाद समताप मंडल से उसके बाद मद मंडल से और ये दोनों मंडल से तो बिल्कुल फिक्सी है कि हलके गयास किस मंडल में पाए जाते हैं तो वाह मंडल में पाए जाते हैं और रेडियो धर्मी तरंग किस मंडल से परावर्तित होती है तो आयन मंदल से परावर्तित होती है इस तरह से आज हमने वाय मंदल क्या है वायू क्या है वायू मंदल में कौन-कौन गया से पाये जाते हैं वाय मंदल के परत क्या है किस परत से कितने एड़ी अमें